हे डिवाइन सॉल्स, आज की वीडियो में मैं आपको abraham hi cks की बहुत ही पावरफुल टेक्निक व्हाट इफ़ के बारे में बता रही हूँ। जब हम बहुत टाइम से किसी चीज़ को मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे होते हैं, बहुत सारी टेक्निक्स अप्लाई करते हैं, लेकिन फिर भी हमारी विश मैनिफेस्ट नहीं हो रही होती है, वो चीज़ हमें नहीं मिल रही होती है जो चीज़ हमें चाहिए। तो उसका मेन रीज़न ये होता है कि हम बहुत सारे रेजिस्टेंस क्रिएट कर रहे होते हैं। रेजिस्टेंस का मतलब है कि हम हमारी विश के अगेंस्ट में सोच रहे होते हैं, थॉट्स क्रिएट कर रहे होते हैं, इमोशंस क्रिएट कर रहे होते हैं, जो कि हमारी विश को हमारे पास आने से रोक देते हैं। तो जब ऐसा होता है कि हम किसी चीज़ को पाना तो चाहते हैं, लेकिन साथ ही हम ये भी कहते रहते हैं या बार-बार हम ये भी सोचते रहते हैं कि ये चीज़ मेरे पास अभी तक नहीं आ रही है, मेरी विश अभी तक भी मैनिफेस्ट नहीं हो रही है, मेरी मनपसंद जॉब मुझे नहीं मिल रही है, मेरी रिलेशनशिप ठीक नहीं हो रही है, मुझे पार्टनर से कमिटमेंट नहीं मिल रहा है, या फिर कोई नया पार्टनर मैनिफेस्ट नहीं हो रहा है। तो जब हम इस तरह की बातें करते हैं तो हमारा जो फोकस होता है वो लैक वाली चीज़ पर होता है, वो इस चीज़ पर होता है कि मेरी विश अभी तक भी पूरी नहीं हुई है और पता नहीं कब होगी, कैसे होगी। तो जब हम इस तरह की बातें सोचते हैं तो हमारा फोकस निगेटिव चीज़ों पर होता है, लैक पर होता है, और यही रेजिस्टेंस क्रिएट करता है और हमारी विश को डिले करता है। तो इस तरह की निगेटिव थॉट्स के थ्रू हम अपनी विश को पूरी होने से रोक देते हैं। जब हमारा फोकस, हमारी वाइब्रेशंस गलत होती हैं तो हम लॉन्ग टाइम से एफर्ट्स कर रहे होते हैं, लेकिन ना तो हमारी विश पूरी होती है और ना ही हमारी लाइफ में कुछ भी चेंज होता है। तो हम कहते हैं कि हमें बहुत टाइम से स्टक फील हो रहा है, कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है, क्योंकि हमारी वाइब्रेशंस नहीं बदल रही है, हमारी फ्रीक्वेंसी नहीं बदल रही है। और हमारी फ्रीक्वेंसी को हम किसके रूप में मेज़र करते हैं? हमारे थॉट्स, हमारे बिलीफ्स और हमारे इमोशंस के रूप में ही। जब हम पॉजिटिव अफर्म करते हैं या फिर विजुअलाइज करते हैं कि मुझे वो चीज़ ऑलरेडी मिल गई है, तब आपने देखा होगा कि इमीडिएट आपके इमोशंस हाई हो जाते हैं, आप हाई फ्रीक्वेंसी में आ जाते हैं, आपकी वाइब्रेशंस ऑटोमेटिकली हाई हो जाती है। तब पॉजिटिव सोचने से हमारे रेजिस्टेंस ऑटोमेटिकली हटने लगते हैं, हम होपफुल रहते हैं और हम हमेशा एक्साइटेड रहते हैं कि जब मेरी विश पूरी होगी तो मुझे कैसा फील होगा, मेरे इमोशंस कितने अच्छे होंगे, मुझे बहुत खुशी होगी। सो गाइस, abraham hi cks की यही टेक्निक है व्हाट इफ़, कि kitna acha ho agar मेरी विश पूरी हो जाए। क्योंकि जब हम विजुअलाइज करते हैं तो हम यही तो विजुअलाइज करते हैं कि जब मेरी विश पूरी हो चुकी है तो उस टाइम पर मुझे क्या फील हो रहा है। तो आपको यही करना है, आपको एक प्रैक्टिस करनी है, उसको आपको हेडिंग देना है व्हाट इफ़. आपको उसमें क्या-क्या करना है, आपको बस ये लिखना है कि व्हाट इफ़ कि मुझे जो चीज़ चाहिए वो चीज़ मुझे मिल जाए तो, व्हाट इफ़ कि मुझे मेरी डिज़ायर्ड जॉब मिल जाए तो, व्हाट इफ़ कि मुझे जिससे फ्रेंडशिप करनी है या कोई बहुत अच्छा फ्रेंड मिल जाए, What if कि जो भी मेरी विशेज़ हैं वो सारी ईज़िली पूरी हो जाए। What if कि मुझे ऐसा शानदार पार्टनर मिल जाए जिसे मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ या फिर जो सिर्फ मुझ जैसी ही किसी को ढूंढ रहा हो। What if कि मेरे पेरेंट्स मेरी शादी के लिए मान जाएं। What if कि मुझे कोई ऐसी चीज़ मिल जाए जो मुझे बहुत ही मैजिकल बना दे और मेरी सारी मैनिफेस्टेशंस बहुत ही फास्ट पूरी हो जाए। What if कि मेरा वेट एग्जैक्ट वैसा ही हो जाए जितना मुझे चाहिए। What if कि मेरे लुक्स एग्जैक्टली वैसे हों जैसे मुझे चाहिए। What if कि मैं बहुत ही ब्यूटीफुल हो जाऊं या मैं बहुत ही हैंडसम हो जाऊं। What if कि मैं बिल्कुल वैसा ही या वैसी ही दिखने लगूं जैसे कि मैं पहले दिखती थी, बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही चार्मिंग। What if तब जो लोग अपना वेट बढ़ाना चाहते हैं या कम करना चाहते हैं वो लोग वैसी अपनी अफर्मेशन लिख सकते हैं जैसा कि वो चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग। What if कि मेरी लाइफ बहुत ही इजी हो जाए। What if कि मैं हमेशा हाई वाइब्रेशंस में रहूं। What if कि मैं यूनिवर्स के साथ अलाइनमेंट में आ जाऊं। What if कि मैं बहुत अच्छे से इजीली मेडिटेशन कर पाऊँ। What if कि मैं अपनी डेली प्रैक्टिसेस कंसिस्टेंसी के साथ कर पाऊँ। What if कि मेरी वाइब्रेशंस हमेशा बहुत ही अच्छी हो, पॉजिटिव हो। What if कि मैं जो फूड खाना चाहूँ मैं उसे बहुत अच्छे से एंजॉय करूँ। What if कि मेरा जहाँ घूमने का मन हो मैं वहाँ जब चाहे घूम पाऊँ। What if कि मैं डेली एक्सरसाइज करूँ। What if कि मैं हमेशा बहुत ही एनर्जेटिक रहूँ, एक्टिव रहूँ, स्ट्रॉन्ग रहूँ। अब जिन लोगों की हेल्थ में कोई भी इशू है, मान लीजिए कोई भी बॉडी पेन है या किसी भी तरह का कोई भी हेल्थ को लेकर इशू है और पहले जिनकी हेल्थ सही थी तो वो इस तरह से कह सकते हैं कि what if कि मेरी हेल्थ बिल्कुल पहले की तरह हो जाए, मैं एकदम फिट रहूँ, हमेशा एनर्जेटिक और एक्टिव रहूँ। What if कि मैं हमेशा बहुत ही एक्साइटेड रहूँ। What if कि मैं अपनी लाइफ को हमेशा एंजॉय करूँ। What if कि मेरा फ्रेंड सर्कल बहुत ही अमेजिंग हो। What if कि मैं बहुत ही ऑसम बन जाऊँ। What if कि मेरी परफॉर्मेंस मेरे जॉब में या मेरे बिजनेस में बहुत ही अमेजिंग हो। What if कि मेरे रिलेशनशिप सबके साथ बहुत ही अमेजिंग हो। What if कि सब मुझे बहुत ही अप्रिशिएट करें। What if कि मैं सबसे प्यार करूं और सब मुझसे प्यार करें। What if कि मेरा फेस बहुत ही चार्मिंग और अट्रैक्टिव हो।
सो गाइस, इस तरह से आपकी लाइफ में चाहे कितनी भी नेगेटिव सिचुएशंस चल रही हो, आपकी मैनिफेस्टेशन काफ़ी टाइम से अटकी हुई है और पूरी नहीं हो रही है, तब भी आप इस प्रैक्टिस को कर सकते हैं, क्योंकि इससे ये होगा कि आपका फोकस लैक से हटकर अबंडेंस पर आ जाएगा। आप ये सोचेंगे कि अगर आपकी विश पूरी हो जाती है तो कितना अच्छा होगा, कितना मज़ा आएगा आपको। तो इस तरह से आपको अपनी हर विश के साथ इस तरह से व्हाट इफ़ वाला सेंटेंस लगाकर अपनी उस विश को वहाँ पर डाल देना है और इसको बार-बार पढ़ना है। आप इसे लिखिए और लिखकर पढ़िए इसे। जब आप इसे बार-बार लिखेंगे और पढ़ेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा फील होगा। ये विश, ये, हाँ, ये जो व्हाट इफ़ वाली टेक्निक है, जो भी सेंटेंसेस आप लिखेंगे, जो भी विशेज़ आप लिखेंगे, वो आपको बहुत ही एक्साइटमेंट फील कराएगी, होपफुल फील कराएगी और बहुत ही पॉजिटिव रखेगी और आपको हमेशा हाई वाइब्रेशंस में रखेगी। क्योंकि गाइज, हर वक्त नेगेटिव सोचना कि विश कब पूरी होगी, कैसे होगी, हो नहीं रही है, ये सारी चीज़ें आपको हमेशा लैक पर ही फोकस कराती है और आपकी विश को आपसे बहुत दूर ले जाती है। तो बेटर है कि उस तरह के नेगेटिव थॉट्स को हटाकर आप इस तरह के पॉजिटिव थॉट्स सोचें। जब आप पॉजिटिव सोचेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके रेजिस्टेंस भी हट जाएंगे और आपको अच्छा फील होगा, आपको बहुत ही एक्साइटमेंट फील होगा। सो गाइस, इस टेक्निक को ज़रूर करिएगा, अभी करिए। इस वीडियो को देखने के तुरंत बाद अभी अपनी एक लिस्ट बनाइए जिसमें लिखिए कि kitna acha हो कि मुझे वो सारी चीज़ें आसानी से मिल जाए जो भी मुझे चाहिए। kitna acha हो कि मैं हमेशा खुश रहूं। एंड गाइस, इस टेक्निक को करने के बाद आपको कैसा फील होता है, क्या-क्या चेंजेस फील होते हैं, क्या पॉजिटिव चेंजेस फील होते हैं, वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिए, शेयर करिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Okay guys, bye bye.